अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हलीमा ज़ुल्फ़िकार। आज हम मौजूद हैं और के कलमकार के सेट पर, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये प्रोग्राम हम आपके सामने इसलिए लेके आए हैं कि वो सवाल जो आप अपने आज के राइटर्स से पूछना चाहते हैं वो हम आपकी तरफ से पूछेंगे। इसलिए आपने क्या करना है कि फ़ीडबैक देना है और जो सवाल आप पूछना चाहते हैं वो ज़रूर हमें बताएं। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम उन्हें शामिल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। आज जो हमारे साथ शख्सियत मौजूद हैं वो ना सिर्फ थिएटर पे ड्रामा लिख चुके हैं, रेडियो के लिए लिख चुके हैं, टीवी के लिए लिख चुके हैं, बहुत ज़्यादा ड्रामे वो लिख चुके हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा चीज़ें उन्होंने थिएटर के हवाले से लिखी हैं। आज हम इनसे पूछेंगे कि थिएटर में क्या फ़र्क है, टीवी ड्रामा में क्या फ़र्क है, वो ड्रामे क्यों नहीं बन रहे जो मैं और आप जैसे लोग घर बैठ के देखना चाहते हैं। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं अरशद मिन्हास साहब। कैसे हैं आप?
अल्लाह का शुक्र है, करम है।
थैंक यू सो मच हमारे इस शो पे आने के लिए। छोटी से शो पे हमने आपको ज़हमत दी और आप फ़ौरन से चले आए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
आपका भी शुक्रिया कि आपने नया चैनल शुरू किया। सबसे पहले तो इसकी मुबारकबाद कबूल कीजिए और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे ये मौका दिया।
बहुत शुक्रिया। हम्म कोविड के दिनों में ये बहुत एक बोल्ड स्टेप था क्योंकि ऑलरेडी जो चीज़ें मौजूद थी वो भी बंद हो रही थी, लेकिन हम लोग आए सामने और इस तरह के छोटे छोटे शोज़ लेके आ रहे हैं। अभी तो बल्कि एक बहुत ग्रैंड सेरेमनी भी होगी जिसके बाद हमारी चीज़ें आएंगी, लेकिन अभी इस तरह के छोटे छोटे शोज़ ला रहे हैं।
इंशाअल्लाह।
मुझे लगता है इस तरह के शोज़ की बहुत ज़्यादा कमी है। आप क्या समझते हैं एक राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से?
नहीं, इस वक्त जितना घुटन का माहौल है बाहर, उसके लिए बड़ा ज़रूरी है ये कि लोगों को थोड़ा हंसने हंसाने की तरफ भी लाया जाए।
हम्म अच्छा, शुरू से बताना शुरू करें कि इंस्पिरेशन कौन था इस फील्ड में आने के लिए, राइटर बनने के लिए सबसे इंस्पिरेशन कौन था?
बेसिकली मैं जब आठवीं क्लास में पढ़ता था तो उस ज़माने में हमारे एक उस्ताद होते थे महमूद साहब, उन्होंने एक प्लान किया थिएटर का, तो कुछ पता तो था नहीं इतना, तो उसके अंदर मैंने एक वज़ीर आज़म का रोल किया।
हम्म हम्म अच्छा।
तो खैर तालीम मुकम्मल करने के बाद फिर जब इस तरफ आए तो वो मुझे उस ज़माने से बचपन में ही ना वो एक लगन हो गई, शौक़ हो गया। वैसे तो लोग कहते हैं मुझे बचपन से शौक़ था, तो मुझे शौक़ नहीं था, लेकिन वो ड्रामा करने की वजह से मेरे अंदर वो चीज़ आ गई।
हम्म
और फिर मैं जब प्रोफेशनल लाइफ में आया तो सबसे पहले मैंने थिएटर ही किया।
हाँ। अच्छा, मैंने ये बहुत ज़्यादा सुना है कि एक राइटर तो एक अदाकार बन सकता है क्योंकि वो करेक्टर जो है वो उसने खुद लिखा होता है, उसके बारे में वो जानता है, तो वो अच्छी तरह से उस करेक्टर को प्ले कर सकता है। लेकिन एक अदाकार एक राइटर कैसे बनता है, उस सफ़र के बारे में प्लीज़ बताएं।
असल में जो एक्टर होता है ना, अदाकार, ये सारे काम कर सकता है।
हम्म।
मतलब अगर अगर उसको आप न्यूज़ पे बिठा देना तो वो न्यूज़ कास्टर की नकल तो कर सकता है ना, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसी तरह कंपेयर की भी वो नकल कर सकता है, ठीक है ना।
हम्म बासानी।
तो उसको ज़्यादा पता होता है चीज़ों का। यानी हम जब मतलब टीवी पे ड्रामा करते थे और वो कर कर के हमें ड्रामे की ज़्यादा समझ आ गई कि यार ये ड्रामा लिखा कैसे जाता है, इसको प्रोड्यूस कैसे किया जाता है, इसको डायरेक्ट कैसे किया जाता है।
हम्म।
तो एक्टर तो एक अपना रोल करता है ना, लेकिन जब आप लिखते हो तो आप सबके रोल लिख रहे होते हो।
हम्म। हम्म।
तो एक एक्टर को आसानी होती है ये काम करने, बनस्बत राइटर या कोई और अगर है तो उसके अंदर वो अगर वो है एक्टर की एबिलिटी तो वो एक्टिंग कर सकता है।
हम्म।
बहुत सारे राइटर हैं वो एक्टिंग नहीं कर सकते, लेकिन हर एक्टर कुछ ना कुछ लिख सकता है।
हम्म।
आप ये देखें स्टेज के ऊपर एक्सटेम्पोर आर्टिस्ट हमारा कितना बोलते हैं, मतलब जो हमारा आजकल थिएटर हो रहा है उस पर तो स्क्रिप्ट होता ही नहीं है, तो सारे एक्टर खुद ही से ही कर रहे होते हैं ना, फिल्म बोलते हैं।
हम्म। हाँ, फिलबदी बोलते हैं।
तो इसका मतलब है कि उनके अंदर वो स्किल मौजूद है लिखने की।
अच्छा, एज राइटर आप किसको बहुत बड़ा राइटर मानते हैं या उनकी लिखाई लिखी हुई चीज़ों को आप बहुत एडमायर करते हैं कि हाँ इन्होंने जो कलाम लिखे, इन्होंने जो ड्रामाज लिखे वो बहुत ज़्यादा मयारी हुआ करते थे?
असल में मैं आपको ये तो मैं नहीं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन मैं वैसे मतलब आपको स्कूल ऑफ थॉट की बात कर, मैं बेसिकली आपको बताऊं कि <clears throat> मैंने ड्रामे को सीखा है बाकायदा।
हम्म।
मेरे उस्ताद हैं सरमद सहबाई साहब, और पी एन सी ए के अंदर 84 के अंदर उन्होंने क्लासेस शुरू की थी, एक वर्कशॉप की थी कोई नौ महीने की ना।
हम्म।
तो उस वक्त हालांकि मैं रेडियो भी कर चुका था, मैं टीवी भी कर चुका था, मैं थिएटर भी कर चुका था, इसके बावजूद उनको रिक्वेस्ट की कि मुझे ले लेंगे, कि वो बिल्कुल राह लोगों को लेना चाह रहे थे। खैर उनकी मेहरबानी, उन्होंने मुझे ले लिया। तो फिर वहाँ से मैंने ये सारा सीखा, ठीक है।
ठीक।
तो मेरे तो उस्ताद वही हैं, उनसे आगे तो मुझे कोई है नहीं।
नहीं, आप ये कह रहे हैं कि आपने पी एन सी ए से सीखा, लेकिन आपका जो सफ़र देखते हैं हम ज़िंदगी का, वो कराची में भी रहा, लाहौर में भी रहा, यहाँ पे भी रहा, तो यहाँ से सीखने के बाद दोबारा कराची कैसे गए?
जी। नहीं, पहले मैंने कराची किया, मैंने आपको बताया ना कि सीखा मैंने बाद में।
अच्छा। ठीक।
तो कराची से मैं ड्रामा कर चुका था, ड्रामा था मेरा निशान हैदर, मेजर तुफैल शहीद कासिम जलाली उसके प्रोड्यूसर थे।
सही सही सही।
जो मैंने लाहौर से भी काम किया, बेतहाशा काम किया वहाँ से।
अच्छा, आपने तीनों सिटीज़ से काम किया है, कराची, लाहौर और इस्लामाबाद।
जी।
तो इन तीनों सिटीज़ बहुत बड़ी सिटीज़ हैं, बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों से जब पूछते हैं तो वो बताते हैं कि कुछ ना कुछ फ़र्क मौजूद है। तो आपको वो फ़र्क क्या लगा और कैसा लगा?
कुछ ना कुछ नहीं, बहुत सारा फ़र्क है। उस ज़माने में लाहौर सेंटर होता था, मैं बात कर रहा हूँ नाइन्टी नाइन्टी वन में मैंने पतझड़ किया वहाँ से।
हम्म।
तो उससे कुछ अर्सा बाद ये प्राइवेट प्रोडक्शन शुरू हुई। उस वक्त सिर्फ एक ही चैनल होता था।
तो लाहौर जो है ना वो बहुत बड़ा स्टेशन गिना जाता था कि मतलब मेरे लिए तो यहाँ के लोग बड़ा वो प्राइड फील करते थे कि यार हमारा बंदा जाके लाहौर टीवी पे काम कर रहा है।
हम्म।
तो आज तो ऐसा नहीं है, आज तो आ, आज कराची सेंटर है जैसे, तो उस ज़माने में लाहौर होता था, लाहौर नंबर वन था, कराची भी बहुत आगे था।
हम्म।
तो हमारा सेंटर ये जो है इसकी कोई पता नहीं क्या बदकिस्मती रही है करंट अफेयर्स की वजह से, या हम शायद यहाँ कैपिटल में बैठे हुए हैं कि यहाँ से ड्रामा हमेशा ही बहुत कम हुआ है।
हम्म।
यहीं के लोग बाहर जाके इस्टेब्लिश हुए, यहाँ रह के नहीं इस्टेब्लिश हो सके।
तो इसकी क्या वजह समझते हैं आप कि यहाँ पे रहने वाले लोग यहाँ पे अच्छा ड्रामा क्यों नहीं बना पाते?
असल में इसकी कुछ कमर्शियल मजबूरियाँ भी हैं कि जितना आपका स्पॉन्सर है ना वो सारा कराची बैठा हुआ है।
हम्म। ठीक।
इसीलिए आप देखें कि आपके सारे सेंटर प्रोडक्शन हाउस जो हैं वो सारे कराची में, उनको आसानी होती है, मतलब कहीं दूर आना जाना नहीं पड़ता। तो एक तो वजह इसकी ये है।
हम्म।
दूसरा ये है कि जब टीवी स्टार्ट हुआ तो वो लाहौर से ही हुआ, फिल्म चूँकि सारी वहाँ पर थी, तो इसके लिए जितने भी आर्टिस्ट थे कराची के भी, लाहौर के भी, पेशावर के भी, क्वेटा के, वो सारे लोग लिखने वाले भी, वो सारे जो है लाहौर के अंदर आके जमा हो गए और वहाँ से ये काम शुरू हो गया।
हम्म।
तो हमारे सेंटर जैसे पेशावर था या क्वेटा था या इस्लामाबाद, तो ये पीछे रह गए।
अच्छा, थिएटर के वहाँ हवाले से आपने बहुत ज़्यादा काम किया है, तो थिएटर पे लिखना या वहाँ पे परफॉर्म करना दूसरे ड्रामा से आप कितना फ़र्क समझते हैं इस चीज़ में?
बेसिकली मैं आपको बताऊं कि ड्रामा तो थिएटर ही है ना, यानी जो स्टार्ट है, शुरू ड्रामा हुआ तो वो थिएटर से हुआ।
हम्म। हम्म।
बाकी तो आपके ये प्लेटफॉर्म है, मीडियम है कि आप उसी ड्रामे को टीवी पे दिखाएंगे तो किस टेक्निक से दिखाएंगे, ठीक है ना।
हम्म।
अभी आप चार कैमरे लगे हैं, आपको शूट कर रहे हैं, ठीक है ना जी।
हाँ, कैमरा शॉट्स, एंगल्स, इन चीज़ों की वेरिएशन हो जाती है।
उसके बाद मैं एडिट भी कर लिया, वो भी कर लिया।
हम्म।
इसी तरह फिल्म या रेडियो, तो बेसिकली ड्रामा तो थिएटर ही है ना। उसकी जब आप टीवी पे करेंगे तो आपके लिए बहुत आसानियाँ हो गई। जब आप उठ के यहाँ से हॉस्पिटल का सीन है तो आप जाके हॉस्पिटल में फिल्मा लो, और किसी को झोंपड़ी वाला दिखाना है आपने झोंपड़ी वाले को दिखा लिया। लेकिन थिएटर में ऐसा नहीं होता है। थिएटर में वही जगह है, उसी के ऊपर आप, उस ज़माने में तो सेट की भी वो फैसिलिटीज़ नहीं थी जो आज हैं कि आप मतलब लाइव चलते हुए आप सेट चेंज कर लेते हो। उस ज़माने में तो ऐसा नहीं था, इसीलिए उस वक्त क्लासिकल थिएटर होता था।
हम्म।
आज हम एक्सपेरिमेंटल थिएटर करते हैं।
अच्छा, एक राइटर जो है वो क्या क्या चीज़ें सोच के एक करेक्टर लिखता है? एक मेन करेक्टर जो होता है उसका बड़ा एक अपराइज दिखाया जाता है, फिर डाउनफॉल दिखाया जाता है, फिर दोबारा दिखाया जाता है कि वो मुश्किलों से निकल के दोबारा अपनी ज़िंदगी शुरू करता है। तो एक राइटर के दिमाग में क्या क्या चीज़ें होती हैं जब वो एक करेक्टर लिख रहा होता है?
बेसिकली ड्रामा जो है ना वो कॉन्फ्लिक्ट का नाम है।
हम्म।
जब तक कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा ड्रामा नहीं होता है।
हम्म।
मतलब मैं और आप अभी बातें कर रहे हैं तो इसमें कोई ड्रामा नहीं है।
हम्म।
यहाँ अभी कोई इंसिडेंट हो जाए, आप उठ के मुझे चपेट मार दें मिसाल के तौर पे, तो ड्रामा शुरू हो जाएगा, ये क्या हुआ है, क्यों हुआ है, अब वो क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, वो सारा जो है ना वो ड्रामा है कि किस तरह आप उसको पीक पे लेके जाते हो एक मसले को, फिर उसको किस तरह से रिजॉल्व करते हो, तो ये है ड्रामा आपका।
हम्म। अच्छा, हम अपने ड्रामाज में देखते हैं कि ड्रामा चल रहा होता है, उसके अंदर कोई डाउनफॉल या इस तरह की चीज़ें आजकल के ड्रामा में नहीं दिखाई जाती। फिर एक दिन आता है कि आखिरी किस्त है और सब कुछ उसी में ठीक हो रहा है और सब राह रास्त पे आ रहे हैं। क्या ड्रामा हमेशा से ऐसा ही लिखा जाता था या ये बस आजकल के दौर में ही हो रहा है?
नहीं नहीं, ये ड्रामे के ड्रामे के साथ ज़्यादती है ये कि आप लोगों को कन्वे ना कर सकें अपना मैसेज जो है।
हम्म।
बेसिकली देखिए, उस वक्त तक ड्रामा नहीं हो सकता जब तक आप उसमें तासुर क्रिएट नहीं करते। तो मतलब जो चीज़ आप दिखाना चाह रहे हो उसका तासुर क्रिएट होना चाहिए, पता लगना चाहिए, उसके सारे लवाजमात वो होने चाहिए। अब ये कोई तरीका नहीं है कि आप अचानक से एक चीज़ को लोगों को पता ही नहीं यार ये क्यों ख़त्म होगी, कैसे ख़त्म होगी।
हम्म।
मतलब एक टेक्निक है कि आप एंड जो है वो ऑडियंस पे छोड़ सकते हैं, ठीक, वो तो एक बात समझ आती है कि चलो जी हम इसको रिजॉल्व नहीं करते हैं, यहाँ छोड़ देते हैं, पब्लिक का जो दिल करता है समझ ले, वो तो
हम्म। हम्म। टू बी कंटिन्यूड टाइप सा रहता है वो।
तो मैं अशफाक साहब अपने ड्रामों में आ, कई जगहों पे उन्होंने ऐसा किया है। वो इत्तेफाक से चूँकि मैंने अशफाक साहब के दो प्लेस किए हुए हैं, एक मन चलेगा सौदा, एक बेटी का बोझ भी, तो उनका ये स्टाइल था, वो एंड पब्लिक पे छोड़ देते थे बाज़ औक़ात।
ठीक ठीक ठीक। हम्म। अच्छा, पुराने जी।
लेकिन ये जो आपने बात की ना कि अचानक से एक चीज़, वो हो सकता है कोई मजबूरी हो उनकी, कोई आर्टिस्ट फौत हो गया हो, ये छोड़ गया हो।
नहीं, आजकल तो हम अक्सर ड्रामों में ये देखते हैं। अच्छा, पुराने ड्रामों में जब पीटीवी का दौर था।
अभी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, ये अभी एक तुर्की ड्रामा चल रहा है आजकल, तो वो उसकी आर्टिस्ट को कोई प्रॉब्लम हो गया, तो उन्होंने क्या किया, उसका करेक्टर कहानी के अंदर उसको मार दिया।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अब जो एक्चुअल स्टोरी है उसके अंदर वो नहीं मरती है, वो ज़िंदा है, लेकिन वो एक्टर का प्रॉब्लम था तो उसको उन्होंने कहानी के अंदर मार दिया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आपने फ़ौरन बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह से भी बाज़ औक़ात होती हैं, चीज़ें हो जाती हैं।
मैं वैसे कुछ और सवाल करना चाहती थी, लेकिन आपने फ़ॉरेन कंटेंट की बात की तो उसी के हवाले से हम बात कर लेते हैं।
जी जी,
आजकल के जो बच्चे हैं या हम जैसे नई नस्ल है, वो फ़ॉरेन कंटेंट की तरफ ज़्यादा जा रही है, बका पाकिस्तानी ड्रामास को पीछे छोड़ दिया है उन्होंने। इसकी क्या वजह है? उनका कंटेंट बेहतर होता है? क्या ऐसी बात है? वो नई स्टोरीज़ लेके आते हैं, वही सास बहू वाली झगड़े या वही चीज़ें नहीं दिखा रहे, ये वजह है?
आपने खुद ही अपने उस सवाल का जवाब दे दिया, इसी में आपका जवाब है। बात यह है कि हम लोग जो है ना रिपीटिशन में बहुत चले गए हैं कि कोई चीज़ एक मशहूर हो गई, सब चैनल उसी के पीछे, जैसे आपने सास बहू की बात की, तो आप ये देखें मतलब ये हर इवन ये हो गया कि बाज़ आर्टिस्ट जो हैं एक ड्रामे में, दूसरे में, तीसरे में देखने वाले को ये पता ही नहीं चलता है कि यार ये मैं वो ड्रामा देख रहा था, उसमें क्या था, ये इसमें क्या है, इसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं कंफ्यूज किया हुआ है लोगों को ना, एक तरह की स्टोरियाँ, एक तरह की कहानी, एक्टर्स भी वही हैं, ये नहीं है कि यार चलो एक्टर ही चेंज कर लो।
हम्म।
तो जब आप यहाँ तक लोगों को ले आएंगे तो फिर जब बाहर से कोई चीज़ आएगी ऐसी तो वो लोगों को अट्रैक्ट करती है।
हम्म। हम्म।
आजकल वो तुर्की ड्रामे जिसकी मैं बात कर रहा था, आप देखें ना, मतलब हमारे राइटर्स इस चीज़ का बड़ा सहारा लेते हैं कि जी हम वो दिखाते हैं जो लोग देखना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
भाई लोग क्यों देखना चाहते हैं? आप लोगों, आप उस तरफ लेके आओ कि आप लोगों को क्या दिखाना चाहते हो।
हम्म।
यानी ये सास बहू और ग्लैमर इतना आप दिखा रहे हो, अब उस तुर्की के ड्रामे में को, कोई ग्लैमर तो नहीं है ना।
नहीं, इसका तो मतलब है ग्लैमर नहीं है। इसका मतलब है कि लोग सिर्फ ग्लैमर नहीं देखना चाहते, और भी चीज़ें देखना चाहते हैं।
भाई आप देखें ना, जब हमारा सिंगल चैनल था उस पर कैसे कैसे ड्रामे हुए, वारिस हुआ, एक देहात का बैकग्राउंड था ना, उसमें कोई ग्लैमर तो नहीं था।
हम्म। हम्म।
कराची से ऐसे कई ड्रामे हैं जिनका मुझे नाम अभी नहीं जहन में आ रहा, लेकिन वो देहात के अंदर मंशा साहब ने बहुत लिखा देहात के ऊपर, मंशा याद साहब ने, तो उनके ड्रामे हवाएं गालिबन उसका नाम था या राहें था, तो कितना हिट था वो।
हम्म। क्यों हम वैसे ड्रामास नहीं बना पा रहे? क्या हमारे पास राइटर्स की कमी हो गई है?
असल में बात पता है क्या है, सच्ची बात ये कि हम पैसे कमाने के चक्कर में लग गए हैं। हर चीज़ कमर्शलाइज हो गई है ना।
हम्म।
उस वक्त ये नहीं था, यानी उस वक्त राइटर जो था वो पैसों के लिए नहीं लिखता था, एक्टर पैसों के लिए काम नहीं करता था। मतलब जब हम लोगों ने स्टार्ट किया, गो कि वो बड़ा जबर का दौर था, लेकिन इसके बावजूद जितने आर्टिस्ट थे जो बड़े बड़े नाम हैं, वो सारे कुछ ना कुछ काम करते थे। कोई बैंकर था, कहीं कोई जॉब करता था, कोई मतलब इवन मैं शौक के तौर, इवन मैं खुद मतलब ऐसे ही शुरू किया है।
शौक के तौर पे लिखते थे।
तो आज तक हमने मतलब उस ज़माने के लोग जो है अभी भी वो पैसों के उसमें नहीं पड़ते, आपने देखा होगा।
लेकिन कुछ लोग ये भी कंप्लेंट करते हैं कि जब हम एक बहुत ही out of the box story लेके किसी प्रोड्यूसर के या डायरेक्टर के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, ये एक्सपेरिमेंट है, ये एक्सपेरिमेंट हम नहीं करना चाहते।
वो इसीलिए ना कि वो ये समझते हैं कि इस पर मुझे स्पॉन्सर अगर ना मिला तो मुझे तो नुकसान हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
वह ये जो कमर्शियल एस्पेक्ट आ गया ना इसके अंदर, इस मीडियम के अंदर, उसने बड़ा बर्बाद किया है हमारी फिल्म को भी। आप देखें, जब जब तक उसका प्रोड्यूसर प्रोफेशनल था हमारी फिल्म बहुत ऊपर थी।
बिल्कुल।
जब से उसमें यह आया जी फलाना गुजर, फलाना ये, फलाना ये, वो लोग पैसा लेके आ गए ब्लैक मनी, और उस ब्लैक मनी को वाइट करने के चक्कर में और अपने फैमिली के नाम गुज्जर तो ये और वो ऐसे नाम रखने शुरू किए, तो उसका फिल्म का बेड़ा गर्क कर दिया हमने। थिएटर का हमने बेड़ा उस तरह से गर्क किया कि आप उसमें फाशी लेके आए, जू मैंने जुमले जुगतें और अजीब किस्म की उसकी ऑडियंस हो गई, तो वो ड्रामा बर्बाद हुआ। अब अगला नंबर आपकी टीवी इंडस्ट्री का है और हमने काफ़ी बर्बाद कर दिए।
अच्छा, आजकल के जो नौजवान हैं जो राइटर्स बनना चाहते हैं उनके लिए कोई मशवरा, कोई लास्ट वर्ड्स?
देखिए, राइटर एक तो ये सारी चीज़ें इसको मतलब बनना नहीं होता है। हर आदमी मतलब अगर समझता है जी हमारे यहाँ ये बड़ा प्रॉब्लम है कि हर आदमी एक्टर बनना चाहता है, हर आदमी उसके बाद राइटर बनना चाहता है, डायरेक्टर।
हम्म।
ये खुदा की तरफ से वदियत होती हैं चीज़ें, ठीक है ना।
देन है अल्लाह की,
तो अगर आपके अंदर है वो स्किल, आप समझते हो कि यार मैं ये कर सकता हूँ, तो आप ज़रूर उसके बारे में आप पढ़ें।
हम्म। हम्म।
उसके सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि पढ़ के आएँ, शौकिया नहीं आए ऐसे ही उठ के आ गए जी कि मैं ये करना चाहता हूँ। तो बहुत चीज़ें मौजूद हैं, अब बेशुमार किताबें हैं, आप वो पढ़ें और उसके बाद आएँ।
थैंक यू सो मच आपका यहाँ आने का, हमें बात करके बहुत अच्छा लगा। मुझे यकीन है और उम्मीद है कि जो भी लोग हमें सुन रहे हैं उनको काफ़ी ज़्यादा अपने सवालों के जवाब मिल गए होंगे। इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ मैं कि दोबारा भी आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे और इनको और हमारे इस टीम को दीजिए इजाज़त।
इंशाअल्लाह।
अल्लाह हाफ़िज़।
Thank you very much. Allah.